नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल STOCK MARKET ANALYSIS पर स्वागत करता हूं। I hope कल जितने लोगों ने मेरा वीडियो देखा होगा सबको पता चला होगा कि मैंने जो लेवल्स दिए थे उन लेवल्स के ऊपर कैसे काम होता है नहीं होता है। तो हम लोग देखेंगे कल के लिए कल कौन से लेवल पर ट्रेड कर सकते हो, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या रहेंगे, वो सारा चीज़ हम लोग यहाँ पर देखेंगे। बट उससे पहले आप सभी को मैं निवेदन करना चाहता हूँ, अगर पहली बार कोई मेरे चैनल पर विजिट किए हैं उन सभी को मेरा निवेदन है फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। आगे आगे चल के काफ़ी सारे वीडियोस आपको मिलने वाले हैं एजुकेशन के ऊपर, उसके साथ साथ इंट्राडे वीडियोस और यूट्यूब लाइव भी जाने वाला हूं और निफ्टी बैंक निफ्टी के ऊपर भी हम लोग लाइव में जाके एनालिसिस करेंगे। बहुत सारी फैसिलिटीज़ आपको आगे चल के मिलने वाला है। तो मेरा आपसे यही निवेदन है कि कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिएगा। चलते हैं फटाफट लेवल्स के ऊपर और कल कौन से लेवल्स पर ट्रेड कर सकते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस वो सारा चीज़ हम लोग यहाँ पर चेक करेंगे। बट आप लोग को लेवल्स नोट करना है। मैं एक ही चीज़, काफ़ी सारे लोग मुझे पूछते हैं कि सर आप सेम स्टॉक्स हर दिन लेके आते हो तो हमें अच्छा नहीं लगता है। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जहाँ पर आपको सीखने को कुछ मिलता है, क्योंकि एक स्टॉक्स में अगर आप ट्रेड चाहिए तो आप कोई भी पेड चैनल या कोई फ्री सर्विस ज्वाइन करके आप लोग वहाँ से ट्रेड ले सकते हो। बट मैं यहाँ पर कुछ सिखाने की पर्पज़ में आप लोग को डेली बेसिस में देता हूँ, क्योंकि अगर आप लोग एक स्टॉक्स के मोमेंटम को कैप्चर कर सकते हो, अगर एक स्टॉक्स कैसे मूव करता है, कैसे क्या ट्रेड होता है, वो सारा चीज़ अगर आपको एक नॉलेज मिलता है तो वो आपको इन फ्यूचर में काफ़ी मदद करेगा। तो हम लोग उसके ऊपर ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, डायरेक्टली चलते हैं लेवल्स के ऊपर और हम फटाफट देखेंगे कि आ, कल आप कौन से लेवल पर ट्रेड कर सकते हो, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या रहेंगे वो देखेंगे। पहला स्टॉक आपका रहेगा DLF और DLF के ऊपर हम लोग अभी देखेंगे। जैसे कि हमने कल प्लान किया था, अगर DLF हमारा रेजिस्टेंस के ऊपर सस्टेन करता है तो एक बड़ा मोमेंटम हम लोग यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट यहाँ पर आ, ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि जो भी रेजिस्टेंस था उस रेजिस्टेंस के ऊपर मार्केट नहीं जा पाया। बट हमारा रेजिस्टेंस को रिस्पेक्ट करते हुए मार्केट ने नीचे का जो सपोर्ट लेवल था वो सपोर्ट लेवल को उसने हिट किया। तो यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस काफ़ी अच्छे तरह ट्रेड हुए हैं, यानी कि रेजिस्टेंस से दो सपोर्ट तक मार्केट को ट्रेड होने में काफ़ी मदद मिला और साथ साथ उनको काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना होगा। जो लोग सपोर्ट रेजिस्टेंस के नीचे शॉर्ट सेल करते हैं और सपोर्ट के ऊपर जो बाय करते हैं उनको अच्छा पैसा मिला होगा। तो चलते हैं कल कौन से लेवल पर ट्रेड कर सकती हो, कैसे ट्रेड करोगे वो सारा चीज़ मैं आपको बताऊंगा। ध्यान से जो लेवल्स बताऊंगा वो लेवल्स आप लोग कृपया नोट करके जरूर रखिएगा। सपोर्ट पे पहले चलते हैं, सपोर्ट क्या रहेगा। सपोर्ट आपका होना चाहिए फोर सॉरी 380, जी हाँ, 380 का सपोर्ट आपको मैं देना चाहता हूं। अगर 380 के नीचे ये सस्टेन करता है आप लोग सेल कर सकते हो। पहला टारगेट रहेगा 377.35 पैसा और उसके नीचे भी चलता है तो 374.85 पैसा। याद रखिए अगर DLF 380 के नीचे चला आता है, 380 रुपीज़ के नीचे चला आता है, सेल कर सकते हो। 380 के नीचे चलाते हैं आप लोग सेल कर सकते हो। टारगेट कहाँ तक कहाँ तक रहेगा मैंने आपको बताया 377, 377 का टारगेट रहेगा और उसके नीचे भी अगर चलता है तो करीबन 374, 374 तक के नीचे आ सकता है। तो ये आप लोग ध्यान में ज़रूर रखिएगा, ये आपको कल काफ़ी मदद करेगा और आप लोग को अच्छा पैसा देगा। रेजिस्टेंस देखेंगे, रेजिस्टेंस आपका रहेगा 385.50 पैसा। जैसे ही 385.50 पैसे के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग उसको बाय कर सकते हो। टारगेट आपका रहेगा 388.75 पैसा और 392। जी हाँ, याद रखिए 385.50 पैसा के ऊपर अगर सस्टेन करता है आप उसको बाय कर सकते हो। टारगेट रहेगा 388.75 पैसा और 392। यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेंगे। और साथ ही साथ मैं एक चीज़ आपको बता देना चाहता हूँ, अगर किसी को भी कुछ डाउट होता है आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करेगा, क्योंकि कमेंट सेक्शन आप लोग के लिए ओपन है। क्योंकि अगर आप लोग फीडबैक भी देना चाहते हो तो वहाँ पे फीडबैक दे सकते हो। और अगर किसी को Free Telegram Channel पर ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन पे एक टेलीग्राम का लिंक है, चेक करके ज्वाइन कर सकते हो। Paid Service की अगर ज़रूरत है तो नीचे भी आपको डिस्क्रिप्शन पे एक व्हाट्सएप नंबर मिलेगा, उसके साथ साथ एक नंबर आपके स्क्रीन के ऊपर स्क्रॉल हो रहा होगा, वहाँ पर आप लोग Paid Service के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हो। बट इनिशियली हम लोग अभी देखेंगे कि आप इंट्राडे के अंदर कैसे ट्रेड करना चाहते हो, कैसे लेवल्स आपको मिलते हैं, वो उसके ऊपर आप फोकस रखिए। सर्विस वगैरह बाद में आप ज्वाइन कर सकते हो तो आपको एक्स्ट्रा सर्विस वहाँ पर मिल सकता है। चलिए फटाफट चलते हैं नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर। नेक्स्ट कौन सा स्टॉक रहेगा और कौन से लेवल पर आप ट्रेड कर सकते हो, वो सारा चीज़ हम लोग यहाँ पर देखेंगे। हमने यहाँ पे Tata Motors को भी देखा था, Tata Motors में भी काफ़ी अच्छा मोमेंटम हम लोग एक्सपेक्ट किए थे, बट यहाँ पर इतना अच्छा मोमेंटम नहीं हुआ। फिर भी हमारा जो रेजिस्टेंस हमने प्लान किया था उस रेजिस्टेंस के ऊपर मार्केट गया, बट हमारा जो रेजिस्टेंस के ऊपर टारगेट था उसको थोड़ा 50-60 पैसे के अंदर उसने हीट करने से बचाया। या चलिए देखते हैं लेवल्स के ऊपर। Tata Motors का सपोर्ट रहेगा फोर ट्वेंटी रुपीज फिफ्टीन पैसा। जी याद रखिए अगर Tata Motors four twenty rupees fifteen पैसे के नीचे सस्टेन करता है आप उसको सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा फोर वन सिक्स ट्वेंटी पैसा, फोर वन सिक्स थर्टी पैसा, फोर वन टू एटी पैसा। याद रखिए सपोर्ट काफी इंपॉर्टेंट है।
अगर Tata Motors 420 के नीचे चला आता है, याद रखिए 420 के नीचे अगर चला आता है सेल कर सकते हो। 416 आपका 416.30 पैसा पहला टारगेट रहेगा और दूसरा रहेगा 41280 पैसा। तो काफ़ी आपको मदद मिलेगा अगर इसके नीचे आता है तो मार्केट दोबारा ये लेवल तक भी दोबारा आ सकता है, याद रखिए। इसी के बीच में काफ़ी सारे लेवल है, आपको मैंने दे दिया हूँ। सपोर्ट रेजिस्टेंस आपका रहेगा 425.10 पैसा। जैसे ही 425.10 पैसा के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाई कर सकते हो। टारगेट रहेगा 431.90 पैसा और 436। याद रखिए 425.10 पैसा के ऊपर अगर चलता है तो आप लोग बाई कर सकते हो। पहला टारगेट आपका रहेगा 431.90 पैसा और 436। यहाँ तक आपको काफ़ी सारे टारगेट देखने को मिलेंगे। तो गाइस जो भी लेवल्स आपको मैं अभी दे रहा हूँ काइंडली वो लेवल्स नोट करके कल मार्केट में ट्रेड करिएगा। अगर आपको अच्छा पैसा बनता है, अगर आपको प्रॉफिट होता है, अगर आपको काम सीखने को मौका अच्छा मिलता है तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा। साथ ही साथ सब्सक्राइब अगर नहीं किए हैं तुरंत फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और हम लोग बहुत जल्दी यूट्यूब लाइव आने वाले हैं। मैं भी मंडे ट्यूसडे से हम लोग यूट्यूब लाइव आएंगे। वहाँ पर आप लोग को निफ्टी बैंक निफ्टी के साथ साथ आप लोगों का कुछ अगर स्टॉक्स के ऊपर आपको लेवल्स चाहिए होगा तो आप लोग वहाँ पर लाइव में पूछ सकते हो। बहुत सारे फैसिलिटीज़ आपको वहाँ पर मिलेंगी। चलिए Ashok Leyland के ऊपर चलते हैं। Ashok Leyland पर कुछ हमने प्लान किया था बट एग्जैक्टली उस प्लान के हिसाब से मार्केट ने ट्रेड नहीं हुआ वहाँ पर। जी हाँ, Ashok Leyland हमने प्लान किए थे कि थोड़ा हम लोग यहाँ तक का एक टारगेट जो है प्लान करेंगे तो उसके ऊपर अगर चलता है तो अच्छा टारगेट हम लोग को ऊपर की ओर मिल सकता है। बट ये हमारा जो सपोर्ट लेवल रेजिस्टेंस था उसके ऊपर थोड़ा गया, ठीक है। एनीवे हमारा टारगेट जो था वो टारगेट अचीव हुआ है, बट हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि थोड़ा और ऊपर करीबन आपका 52, 55 के 52 से 53 के आसपास जाना चाहिए, बट ये यहाँ पर 51 से थोड़ा नीचे आ गया। तो अभी अभी हम देखते हैं कल कौन से लेवल पर ट्रेड करोगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या रहेगा वो अब हम लोग अभी देखेंगे। सपोर्ट रेजिस्टेंस नोट कर लीजिए, 148.40 पैसा का सपोर्ट है। अगर Ashok Leyland 148.40 पैसे के नीचे चला आता है आप लोग उसको सेल कर सकते हो। टारगेट रहेगा 147.15 पैसा, 145.50 पैसा। याद रखिए 148.40 पैसा सपोर्ट का लेवल है। 148 के नीचे का सस्टेन करता है 147.15 पैसा 147.15 पैसा और उसके नीचे भी चलता है 145.50 पैसा, यहाँ तक ये नीचे आ सकता है। तो ध्यान रखिए सपोर्ट के नीचे अगर आप लोग को मिलता है तो आप लोग सेल करके ट्रेड कर सकते हो। रेजिस्टेंस रहेगा 149.75 पैसा, जैसे ही 149.75 पैसे के ऊपर सस्टेन करता है बाई कर सकते हो। 151.10 पैसा आज का पहला डे हाई क्रॉस करेगा, उसके बाद 152.75 पैसा और अगर ऊपर चलता है तो 154.40 पैसा तक भी आपको टारगेट देखने को मिलेगा। याद रखिए 149.75 पैसे के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो बाई कर सकते हो। टारगेट रहेगा 151.10 पैसा, 152.75 पैसा और 154.40 पैसा, यहाँ तक आपको टारगेट देखने को मिलेगा। तो गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस मैं आपको दे रहा हूँ ध्यान से वो सपोर्ट रेजिस्टेंस नोट कर लीजिए और वो सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको काफ़ी मदद करेंगे ट्रेड करने के लिए, क्योंकि काफ़ी सारे लोग को पता होगा सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको पता चलता है कि कहाँ से आप लोग को ट्रेड लेना चाहिए और कहाँ से नहीं लेना चाहिए, बहुत सारा चीज़ आपको इन्फॉर्म करता है। तो आप लोग ध्यान से लेवल्स नोट करके मार्केट में ज़रूर ट्रेड करिए। चलिए नेक्स्ट स्टॉक के ऊपर चलते हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ऊपर। और स्टेट बैंक इंडिया जो अभी एक लेवल पर खड़ा है, मेरे ख्याल से इसमें एक अच्छा ट्रेड होना चाहिए। <clears throat> मार्केट ने अगर देखा जाए तो तो एक ब्रेकआउट का पैटर्न बनाया है यहाँ पर। अगर देखा जाए तो अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 580 के ऊपर चलता है तो हो सकता है 600 का टारगेट काफ़ी जल्दी देखने को मिलेगा। बट इनिशियली अभी देखेंगे कि इंट्राडे में क्या टारगेट है आपका कल के लिए। 569, 569.90 पैसा। जी हाँ, ये जो डे हाई या डे लो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है 569.90 पैसा के नीचे अगर आता है तो आपको यहाँ पर टारगेट देखने को मिलेगा 565.90 पैसा। और अगर उसके नीचे भी चलता है तो अराउंड आपको 560 के आसपास आपको यहाँ पर और एक टारगेट देखने को मिलेगा। याद रखिए 569.90 पैसा के नीचे अगर आपको state bank of India trade होते हुए देखने को मिले तो आप लोग वहां पे सेल कर सकते हो। टारगेट आपका रहेगा 565.90 पैसा और 560 रुपीस यहाँ तक भी नीचे आ सकता है। रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस आपका होना चाहिए 574.40 पैसा। जैसे ही 574.40 पैसे के ऊपर चलता है 578.95 पैसा, और जैसे ही 578.95 पैसे के ऊपर चलता है 582.55 पैसा, 586 ट्वेंटी पैसा, और जैसे ही five eighty six twenty पैसा के ऊपर ये सस्टेन करेगा, यहाँ पर आपको 590 और 595 के आसपास के लेवल आपको देखने को मिलेंगे। याद रखिए क्योंकि मोमेंटम काफ़ी अच्छा है, अगर ये यहाँ से ऐसे जैसे ही ब्रेकआउट यहाँ पर करेगा तो ये जाके 595 और 600 के आसपास जाके थोड़ा नीचे आ सकता है। तो ध्यान रखिएगा, जो भी लेवल्स है मैंने आपको क्लियरली बता दिया हूँ। 574 40 पैसे के ऊपर अगर आपको एसबीआई ट्रेड होते हुए देखने को मिले, आप लोग वहां से बाय करके ट्रेड कर सकते हो। चलिए फाइनल स्टॉक के ऊपर चलते हैं। फाइनल कौन सा स्टॉक है और जो लेवल्स मैंने आपको आज के लिए बताया था, आई होप कि आप लोगों ने उन लेवल्स के ऊपर ट्रेड करके पैसा ज़रूर कमाया होगा। ITC के ऊपर मैंने बताया था, क्योंकि ITC धीरे धीरे करके एक स्विंग बना रहा था ऊपर जाने के लिए। मैंने एक चीज़ आपको बताया था, अगर ये यहाँ से ब्रेक ब्रेकआउट कर लेता है तो एक बड़ा टारगेट आपको देखने को मिलेगा। और जैसे मैंने आपको कहा था एग्जैक्टली मार्केट ने वही लेवल्स के ऊपर ट्रेड हुआ। अराउंड हमने टारगेट किया था फिफ्टी, फिफ्टी फाइव नाइन्टी यानी कि फिफ्टी सिक्स के आसपास हमने प्लान किया था, मार्केट ने एग्जैक्टली उन्हीं लेवल्स के ऊपर ट्रेड हुआ। तो चलते हैं अभी ITC के ऊपर देखेंगे कल कौन से लेवल पर आप उसको ट्रेड कर सकते हो, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या रहेगा। अभी तो काफ़ी बड़ा मोमेंटम हो गया है, तो ये मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा या थोड़ा बहुत नीचे आ सकता है मार्केट, वो सारा चीज़ हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो सपोर्ट रहेगा 352.35 पैसा। याद रखिए अगर ITC 352, 352 के नीचे अगर आ जाता है, आप लोग सेल कर सकते हो इंट्राडे के अंदर। एक छोटा सा टारगेट के लिए आप लोग 348.50 पैसा, जो कि आज का डे लो है, 348.50 पैसा के नीचे अगर चलता है 344.74 75 पैसा। जी हाँ, याद रखिए अगर 352 के नीचे ये अगर आता है तो आप लोग सेल कर सकते हो इंट्राडे के अंदर 352.35 पैसे के नीचे। टारगेट तो मैंने बता दिया 348.50 पैसा और 344.75 पैसा। रेजिस्टेंस आपका होना चाहिए 356.25 पैसा। जी हाँ, आज का डे हाई आपका रेजिस्टेंस है, जैसे ही डे हाई के ऊपर चलता है 358.50 पैसा और 360, ये चीज आप लोग याद जरूर करिएगा। अगर 356.25 पैसे के ऊपर सस्टेन करता है आप लोग बाई कर सकते हो। टारगेट रहेगा 358.50 पैसा और 360, और अगर जरूरत पड़ता है तो 365 के आसपास भी आगे चल के जा सकता है। बट अभी के लिए मैं आपको 360 तक का टारगेट देता हूं। अगर इनकेस 360 के ऊपर सस्टेन करता है तो वहां से 363 और 365 तक का टारगेट प्लान कर सकते हो। बट अभी मैं आपको बताना चाहता हूं 360 तक टारगेट प्लान करिए, इतना बड़ा टारगेट अभी प्लान मत करिए। एक हफ्ते के बाद हो सकता है 365 के आसपास ये जाके नीचे आएगा। आई होप गाइस जो भी सपोर्ट रेजिस्टेंस था मैंने आपको क्लियरली बता दिया हूं।
अगर वीडियो अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखिए सो दैट इन फ्यूचर कोई भी मैं वीडियो अपलोड करता हूँ तुरंत आपको पता चले और आप लोग उन लेवल्स के ऊपर ट्रेड कर सकते हो। साथ ही साथ अगर किसी को भी फ्री और Paid Service की ज़रूरत है तो डिस्क्रिप्शन एक बार चेक कर लीजिए, वहाँ पर काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। और उसके साथ साथ दूसरों के साथ वीडियो का लिंक जरूर शेयर करिएगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।